नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। आप सभी के साथ इस वीडियो में रिजल्ट्स को डिस्कस करने वाला हूं उन कंपनीज के जिनके आप लोगों के कमेंट आए हैं, या फिर ये भी कह सकते हो जिनके अभी नंबर आए हैं। पहले नाम बता देता हूं, Bajaj finance, Zensar technologies, LTTS यानी कि लार्सन। आगे बात करी जाए तो आपके लिए Wendt India लिमिटेड के नंबर आए हैं, Himadri speciality chemical, IndusInd bank, ये नंबर्स इस वीडियो में आप सभी के साथ डिस्कस करूंगा। लेकिन एक चीज पहले ही समझा दूं, नंबर्स हम डिस्कस कर रहे हैं, खराब नंबर आएंगे शेयर टूटेगा, ठीक है, अच्छे नंबर है शेयर ऊपर जाएगा, ये सवाल है, क्योंकि अमेरिका ऊपर कल भारतीय बाजार को जाने नहीं देगा। करंटली अमेरिका के बाजार ओपन हुए हैं और 500 पॉइंट नीचे डाउ जोन्स है। नैस्डैक इंडेक्स की बात करूं या उनकी बड़ी टेक्नोलॉजी IT कंपनियों की बात करूं तो बहुत बुरी मार पड़ रही है। अल्फाबेट से, अल्फाबेट से लेकर मेटा तक सब टूट रहे हैं और बड़ी गिरावट है। उसके बारे में मैं आप सभी के साथ डिटेल में बात करूंगा अगली वीडियो में, लेकिन अभी अपने स्टॉक्स पे आते हैं वापस से और शुरू करते हैं रिजल्ट्स को। सबसे पहले IndusInd Bank की बात करें अगर, तो एक्सिस बैंक के शानदार नंबर्स के बाद उम्मीदें इससे भी बढ़ जाती हैं और उम्मीदों पे खरी भी उतर रही है कंपनी। 2040 करोड़ के मुनाफे के सामने 2350 करोड़ का मुनाफा साल दर साल कंपनी ने क्लॉक किया है। इंटरेस्ट की बात करी जाए तो 10,000 करोड़ के सामने 12,200 करोड़ का इंटरेस्ट बैंक ने बनाया है। जीएनपीए की बात की जाए तो एग्जैक्टली 1.92 के सामने 1.92% पे ही रहे हैं और एनएनपीए 0.57% के सामने 0.57% पे ही आए हैं। Company says Q4 at 4.26% as compare to 4.28% for FY Q, for Q4 FY 23। तो मार्जिन्स हल्के से स्लाइटली कम हुए हैं, अदरवाइज ये 4.26% मार्जिन भी अपने आप में बहुत बेहतर है मेरे हिसाब से। आगे बात करूं तो कंपनी ने सोलह रुपए पचास पैसे का अपने इन्वेस्टर्स को डिविडेंड दिया है। Company CEO A says aim to keep NIM between 4.2% to 4.3%। तो जो मार्जिन अभी हैं उसको मेंटेन करने के बारे में बोल रहे हैं इनके CEO in coming quarters. Company CEO says deposit accretion has been an issue due to tighter liquidity conditions. Company CEO says approach towards branch expansion will continue. Aim to have 3500 branches in next 2 year. 3500 नई ब्रांचेस कंपनी ओपन करना चाह रही है अगले 2 साल में। तो IndusInd Bank मेरे हिसाब से सब कुछ ठीक ठाक और अच्छा ही दिख रहा है, यहाँ कुछ नेगेटिव नहीं है, बट मार्केट को लेकर चिंता है तो मैं ये नहीं कहूंगा कि ऊपर जा सकता है नीचे, बट नंबर्स ठीक दिख रहे हैं। अगला स्टॉक है HSCL, Himadri speciality chemical. इसके नंबर्स भी अच्छे दिख रहे हैं। मुनाफा 77 करोड़ के सामने 114 करोड़ पे आ गया है साल दर साल, 50% का जंप हो गया ऑलमोस्ट। रेवेन्यू 1030 करोड़ से बढ़कर 1180 करोड़ पे आता हुआ दिखा है, तो ये भी अच्छा है।
एबिटा मार्जिन 12.16% से बढ़कर 15.07% पे आए हैं, तो ये बहुत अच्छे हैं। एबिटा देखें तो 125 करोड़ के सामने 177 करोड़ का आया, यानी कामकाजी मुनाफे में भी अच्छी बढ़त है, तो इसके नंबर्स को भी थम्स अप दूंगा। आगे Wendt India लिमिटेड, 20 रुपए प्रति शेयर का कंपनी ने अपने शेयर धारकों को दिया है डिविडेंड। कंपनी के रेवेन्यू की बात करूं तो 59 करोड़ के सामने 70 करोड़ का रेवेन्यू कंपनी ने क्लॉक किया है। कामकाजी मुनाफा 17 करोड़ के सामने 17.5 करोड़ का आया है एंड मार्जिन 28.71% से घटकर 25.02% पे रह गए हैं, तो मार्जिन में गिरावट है, ये थोड़ा सा कंसर्न है और बड़ी गिरावट है 371 बेसिस पॉइंट्स की। कंसोलिडेटेड नेट प्रॉफिट 13 करोड़ के सामने 13.5 करोड़ के करीब का आया है, तो ऑलमोस्ट सिमिलर ही है, तो ये नंबर मैं मिक्स कहना चाहूंगा। आगे बढ़ते हैं LTTS यानी कि L&T technology services की बात करें अगर, तो यहां कंपनी की तरफ से कैसे रिजल्ट आए हैं देखना बहुत इंटरेस्टिंग होगा, क्योंकि हमने देखा टेक महिंद्रा ने तो पूरी तरीके से निराश कर दिया है। कंपनी ने 33 रुपए प्रति शेयर का तो दिया है डिविडेंड। कंसोलिडेटेड नेट प्रॉफिट 341 करोड़ पे आया है और एग्जैक्टली अनुमान भी 341 करोड़ का ही था, इन लाइन हो गया। रेवेन्यू की बात करूं तो 2422 करोड़ के सामने 2538 करोड़ पे आया, तो ये अच्छा है। कंपनी कामकाजी मुनाफा एबिटा जिसे कहते हैं हम 416 करोड़ से बढ़कर 428 करोड़ पे आया है, अनुमान 416 करोड़ का था। तो पहला ऐसा IT company दिख रही है जो अनुमान से बेहतर कर रही है या अनुमान को मैच कर रही है, तो ये नंबर अभी तक तो अच्छे दिख रहे हैं। मार्जिन्स की बात करें तो 17.19% से घटकर 16.87% पे आए हैं, बट अनुमान 17.2% का था, तो मार्जिन्स को बीट, मार्जिन्स मिस हो गए हैं, आप ये कह सकते हैं मार्जिन्स खराब दिख रहे हैं। Company says for FY25 our guidance is for 8 to 10% revenue growth in constant currency, तो 8 से 10% की ग्रोथ का अनुमान है कंपनी का। Company unveils strategic reorganization, company will be streamlining, simplifying organizational structure into three main segment. Company will consolidate existing five segment into three. तो कंपनी के करंटली 5 कारोबार हैं जिनको अब 3 में करेगी कंपनी, और वो 3 होने वाले हैं मोबिलिटी, सस्टेनेबिलिटी, हाईटेक। इन 3 कारोबार में कंपनी काम करेगी और पूरी तरीके से, तो इसके नंबर मैं बेटर ही बोलूंगा। आगे बढ़ते हैं Zensar technologies, consolidated net profit 162 crore से बढ़कर 173 करोड़ का आया है। रेवेन्यू 1200 करोड़ से बढ़कर 1230 करोड़ का आया है। एबिटा यानी कामकाजी मुनाफा 176 करोड़ के सामने 180 करोड़ पे दिख रहा है। मार्जिन्स 14.65% के सामने 14.58% पे, तो मार्जिन्स में हल्की डिप है, बाकी सब ठीक है। कंपनी ने 7 रुपए प्रति शेयर का डिविडेंड भी दिया है। Last but not the least Bajaj finance, 36 रुपए प्रति शेयर का कंपनी ने डिविडेंड दिया है। कंसोलिडेटेड नेट प्रॉफिट 3825 करोड़ पे आया है। एस्टिमेट जो था वो 3889 करोड़ का था, तो हल्का सा नीचे आया अनुमान से। रेवेन्यू 9840 करोड़ के सामने 13231 करोड़ पे आया है। जीएनपीए 0.14% के सामने 0.85% पे आए हैं, तो ये अच्छी हैं। N N P A zero point three seven percent पे आए हैं, 0.41% से घटकर, तो ये भी अच्छा है। ओवरऑल Bajaj Finance के नंबर मिले जुले कहूँगा, क्योंकि अनुमान मैच नहीं कर पाया, अनुमान, जो अनुमान था बाजार का, मार्केट का, ओवरऑल ठीक ही दिख रहे हैं। तो ये मेरी तरफ से आपके लिए रिजल्ट्स। बट अमेरिका का बाजार एक बार फिर अपडेट दूं तो अभी 530 पॉइंट नीचे है। तो ये होप आपको सारी चीज़ें समझ में आई होंगी। Thank You So Much For Watching this video. Have a great day guys.